हो गया? इधर देखो, कंसंट्रेट करो। ये चार क्वेश्चन है समतल में गति का, ठीक ना। कुछ सरल रेखा में गति, समतल में गति पर आधारित क्वेश्चन हम लोग बना रहे हैं, जिसको कि एनसीईआरटी का यूनिट डबल यूनिट में शामिल किया गया है, भारतीय वन एबीसी में उसको एक ही यूनिट में दिया गया है, ठीक ना। तो अब हम लोग इस न्यूमेरिकल्स को बनाते हैं। न्यूमेरिकल में पहला क्वेश्चन क्या है, एक गतिमान वस्तु एक्स अक्ष के अनुदिश 6 मीटर प्रति सेकंड का एक समान एक समान वेग तथा y अक्ष के अनुदिश इतना मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर का एक समान त्वरण है। गतिमान वस्तु है, निर्देशांक तल में हम लोग क्या करते हैं कि अगर x अक्ष और y अक्ष दोनों के अनुदिश मान आ रहा है गतिशील पिंड का, तो इसका मतलब वो बीचों बीच तय कर रहा है दूरी ना, कहीं जा रहा होगा इससे। इसमें x अक्ष के अनुदिश उसका वेग कितना है, अर्थात वेलोसिटी ऑफ x direction कितना है,
छह मीटर
6 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। अगर इस डायरेक्शन का भी वेलोसिटी मालूम होता तब तो परिणामी हम इसको निकाल लेते, इसको रिप्लेस करके यहाँ लाते और ये पर रिजल्टेंट वेक्टर हमको बताता ना। तो समकोण त्रिभुज है, सीधे पाइथागोरस से भी निकाल सकते थे, या वेक्टर का रिजल्टेंट वेक्टर बराबर सूत्र होता है स्क्वायर जोड़ बी स्क्वायर जोड़ two A B cos theta, cos theta नब्बे डिग्री होगा, जिसके कारण वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ए स्क्वायर जोड़ बी स्क्वायर ही बच जाएगा, अर्थात वही लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर बराबर कर्ण स्क्वायर लगेगा। बात समझ रहे हैं? तो इस डायरेक्शन का भी वेग चाहिए, लेकिन इस डायरेक्शन का वेग नहीं देके क्या दे दिया है, त्वरण दे दिया है। कितना दे दिया है,
zero point five
0.5 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। और कहता है गति के प्रथम 16 सेकंड पूरा होने पर कण का वेग ज्ञात कीजिए। 16 सेकंड पर, 16 सेकंड की स्थिति में यहाँ का हम वेग निकालेंगे इस डायरेक्शन से, ठीक ना। लिखेंगे चूंकि ए वाई बराबर कितना है, हाफ मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, टी बराबर है 16 सेकंड, यू हम जीरो ले लेंगे क्योंकि मूल बिंदु जब भी चलेगा तो कोई भी चीज जीरो शुरू करके वेग उसका बढ़ता चला जाएगा, 16 तक बढ़ा होगा, त्वरित गति है ना, ये तो परिवर्तित गति है, देख रहे हैं। तो मिनिमम शुरू कहाँ से होगा, जीरो से लेकर के उसको शुरू हुआ होगा, यू बराबर जीरो ले लेते हैं। अब इससे हम भी निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, भी बराबर, भी बराबर सूत्र कभी पढ़ा है, क्या पढ़ा है, अच्छा पढ़े u plus A T.
two plus eight
अब यू का मान कितना रख देंगे,
zero
हाँ, ए का मान कितना रख देंगे, हाफ, टाइम का मान कितना रखेंगे, सोलह पंचासी, यानी कि 8 मीटर प्रति सेकंड।
zero point पाँच सोलह सेकेंड
ये क्या हुआ, वेलोसिटी ऑफ वाई, यहाँ भी वाई कर देंगे, यहाँ भी वाई कर सकते हैं सुंदरता के लिए कि वाई डायरेक्शन का एक्सेलरेशन है, वाई डायरेक्शन का इनिशियल वेलोसिटी है, वाई डायरेक्शन का फाइनल वेलोसिटी है। ये समझ में आया?
हाँ।
अब वाई डायरेक्शन का भी वेग हमको मालूम हो गया, कितना हुआ, आठ मीटर प्रति सेकंड। तो इसको रिप्लेस करके अगर यहां लाते हैं तो देखिए ये वेलोसिटी हुआ आठ मीटर प्रति सेकंड, तो ये तो क्या होगा, रिजल्टेंट पाइथागोरस से नहीं निकाल देंगे, परिमाण निकालना है, इसलिए रिजल्टेंट वेलोसिटी we are कर देते हैं, we are बराबर सीधे कर देंगे आठ स्क्वायर जोड़ पर रूट, ये कितना हो जाएगा, टी चौसठ सौ छत्तीस एक सौ हो गया, एक सौ का वर्गमूल कितना होगा, दस, दस मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, सॉरी हो गया। तो पूरा होने पर कण का वेग ज्ञात करें, सोलह सेकंड पूरा, चूंकि सोलह सेकंड तक का ही ये वेग हम ले लिए ना, तो लिखेंगे अतः सोलह सेकंड के बाद कण का वेग दस मीटर प्रति सेकंड होगा। ठीक, अब इसको मिटाते हैं। दूसरा क्वेश्चन, यहाँ एक सरल रेखा पर गतिशील वस्तु का वेग समय ग्राफ चित्र में प्रदर्शित है। यहाँ देखिए चित्र में एरो से दिखाया हूं, ये है चित्र, किसका चित्र है ये, वेग समय ग्राफ का ये चित्र हुआ, चित्र में प्रदर्शित है। समय t के विभिन्न मानों के लिए त्वरण ज्ञात करें। कहता है नंबर एक क्वेश्चन कि t बराबर एक सेकंड जब हुआ है तब त्वरण क्या होगा, फिर t बराबर तीन सेकंड जब हुआ है, तीन सेकंड उस समय त्वरण क्या है, फिर चार और पांच के बीच में, चार सेकंड पांच सेकंड के बीच में त्वरण क्या है, अर्थात तीन त्वरण हमको निकालना है। कोई दिक्कत? तो t बराबर जब वन सेकंड हुआ है उस समय त्वरण निकालना है, इसको जो है आगे बढ़ा के यहाँ और y अक्ष को भी आगे बढ़ाएंगे, दोनों को मिलाएंगे, देखेंगे यहाँ का कोऑर्डिनेट क्या है। तो y तरफ दिख रहा है वेलोसिटी फाइव मीटर प्रति सेकंड है ना, और टाइम लगा है वन, जीरो से शुरू हुआ है, टाइम भी जीरो से शुरू हुआ है और वेलोसिटी भी जीरो से चालू हुआ है। तो आप लोग बनाएंगे इस तरह, दूसरा का बना रहा हूं, पहला नंबर t बराबर वन सेकेंड पर त्वरण क्या निकालना है, त्वरण, त्वरण बराबर क्या हो जाएगा, v five minus V zero by T five minus T zero, लिख सकते हैं ऐसे, नोटेशन अपना बना दिए मैंने। पांच सेकंड पर, पांच सेकंड पर वेलोसिटी क्या था, मैं sorry V one, V one V zero, यहां भी वन जीरो कर देंगे, वन वन होगा। वन सेकंड पर वेलोसिटी कितना है, वन सेकंड के बाद ग्राफ कहाँ है, यहाँ वन सेकंड के बाद वेलोसिटी कितना हुआ है फाइव, और जीरो सेकंड पर वेलोसिटी कितना है zero. T one, one second पर फिर टाइम कितना है वन ही है, टी जीरो कितना है जीरो है, अर्थात पांच मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। समझ में आया?
इसका एक सेकंड में यहाँ तक पहुँच गया कण, पहुँचा ना जी, ग्राफ बता रहा है, हम नहीं करें, ये ग्राफ बता रहा है। तो त्वरण निकाला है तो अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग, पाँच घटा जीरो बटे समय, समय हो गया एक घटा जीरो ना, वन माइनस जीरो, ये आ गया, त्वरण निकल गया।
हाँ।
दूसरा उसी में क्वेश्चन है, तीन सेकंड पर, तीन सेकंड यहाँ देखिए, दो सेकंड के बाद तीन सेकंड पर ही कह रहा है उसका त्वरण क्या हुआ होगा, तो दो सेकंड के बाद वो नियत वेग में चला जाता है। दो सेकंड से लेकर के चार सेकंड तक नियत वेग से चल रहा है, इसलिए त्वरण जीरो हो जाएगा, क्योंकि वेग में परिवर्तन ही जीरो हो जाएगा। नियत वेग से वेग में परिवर्तन क्या होगा?
जीरो।
प्रेशर कुकर में नहीं पक रहा है, ठीक है, प्रेशर कुकर में नहीं पकना है।
नहीं।
अगर समझ में आ रहा है ठीक है, नहीं समझ में आता है तो क्लियर करना है, ठीक ना। यहाँ पर अगर हम ये जगह लेते हैं पर अंतिम वेग तो दस आएगा, प्रारंभिक वेग तो दस आएगा, माइनस कर देंगे तो जीरो हो जाएगा, जीरो कितनों समय भाग देंगे तो जीरो आ जाएगा। चलो इसमें यहाँ वही लिखना है कि कितना से कितना तक है, दो सेकेंड से चार सेकंड तक वेग नियत है, कांस्टेंट है, क्या है, नियत है, इसलिए त्वरण बराबर शून्य।
दो से चार। शून्य।
तीसरा क्वेश्चन, तीसरा क्या है जी, चार सेकंड से पाँच सेकंड के बीच में त्वरण, इन दोनों के बीच में, तो यहाँ वेग कितना, फाइनल अंतिम वेग कितना है, जीरो, प्रारंभिक वेग कितना है, दस, तो वही करेंगे, सूत्र के अनुसार काम करेंगे।
जीरो।
तीन सेकंड से चार सेकंड के बीच त्वरण कितना हो जाएगा, तो चार सेकंड पर कितना वेग है उसका, तीन, चार से पांच है, चार से पांच है, फिर नहीं तो जीरो ही होता।
दस।
तीन से चार अगर क्वेश्चन कर रहा था तो क्या होता, जीरो तक नियत वेग है। अब बोलिए पांच सेकंड पर कितना है, जीरो है, चार सेकंड पर वेग कितना है, दस है, बटे पांच सेकंड माइनस चार सेकंड, है ना जी, इतना मीटर प्रति सेकंड, जीरो मीटर प्रति सेकंड, घट के कितना बच गया, दस मीटर प्रति सेकंड, और ये घट के कितना बचेगा, एक सेकंड, अर्थात हो गया माइनस दस मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर।
जीरो। दस। चार। हाँ सर। माइनस दस। एक।
ये समझ में आया, कोई परेशानी नहीं।
हाँ सर। नहीं सर।
तो दो नंबर भी खत्म हुआ। तीन नंबर क्वेश्चन जरा साफ कर लो, कीजिए साफ। देखो किसी गतिशील कण का वेग समय ग्राफ चित्र में प्रदर्शित है, फिर ये चित्र है, चित्र में प्रदर्शित है, चित्र इतना लिखा है, किताब में ऐसा चित्र था, ऐसे आपको क्वेश्चन में परीक्षा हॉल में रहेगा तो चित्र तीन दशमलव दो चार नहीं रहेगा, हाँ चित्र में प्रदर्शित है बगल में चित्र रहेगा दिया हुआ, ग्राफिकल ये न्यूमेरिकल हुआ, ग्राफ पर बेस्ड न्यूमेरिकल है तो ग्राफ तो देना ही पड़ेगा।
गति के महत्तम त्वरण का मान ज्ञात करें, गति के महत्तम त्वरण का मान ज्ञात करें। यहाँ देखिए क्वेश्चन है कि एक वेग समय ग्राफ है, ये वेग है और ये समय है। एक अक्ष पर समय आ गया और एक अक्ष पर वेग आ गया, इसलिए इसका नाम है वेग समय ग्राफ। नाइन्थ क्लास से ही इसको स्टडी हम लोग करते आए हैं। दूरी समय ग्राफ, चाल समय ग्राफ, वेग समय ग्राफ, विस्थापन समय ग्राफ। ये वेग समय ग्राफ है, इसमें कहता महत्तम त्वरण का मान ज्ञात करें। तो वेग समय ग्राफ में जो ढाल होता है वो क्या बताता है? त्वरण। और अगर एक्स अक्ष के समांतर, समय अक्ष के समांतर हो तो क्या बताता है? त्वरण जीरो, एक नियत वेग को बताता है, कांस्टेंट वेलोसिटी बताता है ना। तो यहाँ त्वरण है, यहाँ त्वरण है, यहाँ त्वरण है, तीन जगह त्वरण दिख रहा है। हमको महत्तम त्वरण बताना है, तो क्या करना होगा? तीनों जगह त्वरण चेक कर लेंगे और बता देंगे। ऐसे सबसे ज्यादा स्लोप जो रहता है वही त्वरण है, लेकिन हम क्यों स्लोप माने? आंकिक रूप में जब ये है सबसे ज्यादा देख के कैसे पता चलेगा सबसे ज्यादा स्लोप है? ग्राफ हो सकता है गलत गलत बनाओ, हो सकता है उस हटा दिया है, बाद में ना फिगर थोड़ा मिस हुआ हो, तो हम जब मान है हमारे सामने तो हम निकाल के क्यों ना देख ले, तो निकाल लेते हैं। जीरो से बीस सेकंड के बीच त्वरण ना, देखिए कैसे बना रहे हैं, तीन का तीन का जांच क्या करने लगे हम, टेस्ट। जीरो से बीस सेकंड के बीच त्वरण कितना हो जाएगा? तो वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। अंतिम वेग बीस है, बीस में जाके वेग तो कितना हुआ, बीस है ना, माइनस जीरो, टाइम लगा है बीस सेकंड माइनस जीरो सेकंड, यानी कि एक घट के बीस बटे बीस, एक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। अब फिर क्या करेंगे, लिखेंगे 20 सेकंड से 30 सेकंड के बीच त्वरण शून्य होगा, क्योंकि नियत वेग से चल रहा है ना। 20 से 30 सेकंड के बीच त्वरण शून्य होगा।
तीस।
क्यों?
क्योंकि वेग नियत है।
क्योंकि नियत वेग से गतिशील है। देख लीजिए 20 पर कितना है, 20 मीटर प्रति सेकंड, 30 पर कितना है, 20 मीटर प्रति सेकंड, तो नियत वेग है, तो वेग में परिवर्तन जीरो हो जाएगा, इसलिए त्वरण जीरो हो जाएगा। आगे 30 सेकंड से 40 सेकंड के बीच त्वरण क्या लिखेंगे, 30 सेकंड से 40 सेकंड के बीच त्वरण।
तीस सेकेंड।
फिर अंतिम वेग कितना है, 40 वाला अंतिम वेग होगा, अंतिम कितना है,
अस्सी।
और 30 पर कितना है, टाइम कितना हो जाएगा, 40 मिनट माइनस 30 सेकंड, सेकंड में है, ये घट के कितना बचा, 60, 60 मीटर प्रति सेकंड, ये ना बचा, और समय 10 सेकंड, अर्थात मीटर प्रति सेकंड, ये स्क्वायर, हाँ सेकंड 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 स्क्वायर हो जाएगा।
बीस। चालीस माइनस तीस।
फिर और एक जांच करना है, कितना, 40 सेकंड से 80 सेकंड तक। अब आप लोग भाषा लिख दीजिएगा, मैं बना देता हूं सीधे, ठीक ना। ये लिखेगा 40 सेकंड से 80 सेकंड, 80 पर वेलोसिटी कितना है, चल बैल से नहीं लिखी दीजिए हम, 40 सेकंड से 80 सेकंड के बीच त्वरण, तो 80 पर वेलोसिटी कितना है, 40 पर वेलोसिटी कितना है,
अस्सी पर जीरो। अस्सी बीस तो जीरो। अस्सी।
80। टाइम कितना लग जाएगा, 80 में 40, 80 सेकंड यहां से यहां तक है, 40 सेकंड यहां से यहां तक है, 80 सेकंड में 40 सेकंड
अस्सी में चालीस। बढ़ जाएगा।
कितना बच जाएगा, माइनस अस्सी
बटे चालीस।
चालीस माइनस दो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। ऋणात्मक त्वरण हो गया, मंदन हो गया ना। तो सबसे ज्यादा त्वरण कब हुआ है,
तीस से चालीस
बस यही उत्तर होगा इसका, महत्तम त्वरण 30 सेकंड से 40 सेकंड के बीच में हुआ है। समझ में आया?
हाँ सर।
आ, दो क्वेश्चन है बेटा, महत्तम त्वरण का मान, ठीक ना, क्या कर रहा है, महत्तम त्वरण का मान ज्ञात करें। आगे कहता है तथा इस महत्तम त्वरण के अंतराल में तय की गई दूरी निकालें। डबल क्वेश्चन है उसमें। तो महत्तम त्वरण समझ गए, ये टेस्ट कर लिए, ऐसे तो स्लोप का डायरेक्ट भी निकालने इसको गलत नहीं काटेगा, काट ही नहीं सकेगा क्योंकि डायरेक्ट दिख भी रहा है, लेकिन आप टेस्ट कर सकते हैं। टेस्ट करके हमको पूरा ऑथेंटिक जानकारी हो गया कि ये महत्तम त्वरण यहाँ है। अब जब जिस समय महत्तम त्वरण है अर्थात यहां से यहां तक, तब कहता है इस समय दूरी कितना तय हुआ होगा, ठीक ना। तो वेग समय ग्राफ का रूल है, ग्राफ द्वारा घिरे हुए क्षेत्र के क्षेत्रफल से हमें विस्थापन प्राप्त होता है। विस्थापन मीन्स डिस्प्लेसमेंट और वही डिस्टेंस यहाँ कह दिया है, ठीक ना। ये सरल रेखीय गति हुआ होगा इसलिए विस्थापन को यहाँ दूरी कर दिया, दूरी को विस्थापन उससे मतलब नहीं है। वेग समय ग्राफ में ग्राफ द्वारा घिरे हुए क्षेत्र के क्षेत्रफल से दूरी प्राप्त होता है। कैसे, नॉर्मली समझ लीजिए, अगर एक अक्ष पर वेग है दूसरे अक्ष पर समय है, तो इस क्षेत्र का क्षेत्रफल क्या होगा, लंबाई गुना चौड़ाई, तो वेग गुना समय क्या होता है, विस्थापन नहीं होता है। अगर इसका ग्राफ द्वारा का क्षेत्रफल निकालेंगे, एक भुजा पे वेग है एक भुजा में समय है, तो समय और भुजा वेग को गुना करेंगे तो क्या होगा, समय और वेग को विस्थापन, विस्थापन मीन्स डिस्टेंस यहाँ हो जाएगा, क्योंकि सरल रेखीय गति में विस्थापन और डिस्टेंस एक ही होता है, डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस एक ही होता है। यहाँ सीधे नहीं लिख देंगे। अब दूरी के लिए दूसरा पार्ट में बनाऊं, तीसरा का तो यहां तक खत्म हो गया, यहां बना देता हूं दूसरा भाग। महत्तम त्वरण के अंतराल में तय की गई दूरी क्या लिखेंगे,
महत्तम त्वरण के
महत्तम त्वरण के अंतराल में तय की गई दूरी बराबर ग्राफ द्वारा घिरे हुए क्षेत्र का क्षेत्रफल, क्या लिखेंगे, ग्राफ या वेग समय ग्राफ लगा दीजिए, वेग समय
अंतराल में
ग्राफ द्वारा घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल। और ये वेग समय ग्राफ में जो ग्राफ बना है वो क्या बन गया, कैसा आकृति बन गया, समलंब। क्या बन गया, समलंब। समलंब है बना जी। समलंब का क्षेत्रफल होता है हाफ गुना आधारों का योग गुना दोनों समांतर भुजा के बीच की दूरी होता है, जिसको ऊंचाई कहते हैं। तो हाफ समांतर भुजाओं का योग मतलब एक भुजा का हाइट कितना है 20, इस भुजा का हाइट कितना है, ये लिख दो एक बार, समांतर भुजाओं
अस्सी। का योग
का योग गुना समांतर भुजाओं के बीच की दूरी, लंबा दूरी, समांतर भुजाओं के बीच की लंबवत दूरी।
लंबवत
अब कीजिए कम, हाफ गुना समांतर भुजाओं का योग यानी कितना हो जाएगा, यहां देखो 20 और ये कितना है बीस अस्सी एक सौ गुना समांतर भुजाओं के बीच की दूरी कितना है, ये दोनों के बीच की दूरी कितना होगा, तो 40 सेकंड में 30 सेकंड घटाएंगे 10 सेकंड, सेकंड में ये मीटर प्रति सेकंड में है, एक भुजा का समांतर भुजा की योग कितना है, इतना मीटर प्रति सेकंड आया, क्या आया, इतना मीटर प्रति सेकंड आया, ध्यान रखिएगा ये क्या आया, मीटर प्रति सेकंड आया।
बीस अस्सी सौ दस। मीटर प्रति
और गुना समांतर भुजाओं के बीच की दूरी कितनी है, 10 सेकंड है, 10 सेकंड है, सेकंड सेकंड गया बेटा, 2 से ही कटेगा 5 बार में, पांच एक सौ, हाँ, पांच एक सौ, हाँ, पांच सौ।
पाँच सौ।
चलिए गुना आप लोग जान रहे हैं, बहुत अच्छा लगा हमको, कम से कम एक जवाब तो तुरंत दे देना, 100 गुना पांच पांच सौ होता है, चलिए अच्छा लगा, 500 मीटर बस हो गया ये विस्थापन। ग्राफ मतलब कि महत्तम त्वरण के अंतराल में तय की गई दूरी कितना हो गया, एक्चुअल में ये विस्थापन है, क्योंकि वेग समय ग्राफ से विस्थापन निकलता है, दूरी नहीं निकलता। ये बैल सेटर सब बैल होता है, ठीक ना, तो खुद पता नहीं होता दूरी और विस्थापन क्या होता है। लेकिन फिजिक्स से हिडन फॉर्म में होता है कि अगर सरल रेखा में गति पढ़ेंगे तो दूरी को विस्थापन, विस्थापन को दूरी करने से कोई हानि नहीं है, वेग को चाल, चाल को वेग करने से कोई हानि नहीं है, क्योंकि दोनों एक ही होगा। बार बार मैं इस बात पर फोकस डाल रहा हूं, ध्यान रखना, ठीक ना, नहीं तो बात बोलना दुनिया मोस्टली खराब होता है बेटा। चार, यह किसी कण की स्थिति समय सी समय टी व्यंजक एक्स इतना से दी जाती है, स्थिति दे दिया है, पोजीशन वेक्टर एक्स बराबर क्या दिया है, one plus T minus T square.
T minus
फिर देखिए किसी कण की स्थिति समय टी व्यंजक इतना से दी जाती है, स्थिति पोजीशन क्या दिया हुआ ये, और कहता है वो समय टी के व्यंजक में दिया हुआ है, यानी कि टी के फंक्शन में दिया हुआ है, ठीक है। जहां x को मीटर में, t को सेकेंड में लिए लेंगे, यानी कि x metre में और टाइम t second में है, यानी कि दूरी से जो निकलेगा वो मीटर में हमेशा लेना है और समय जो निकलेगा वो सेकंड में लेना है। तब करना क्या है, पहले दो सेकंड में, दो सेकंड में कण द्वारा तय की गई दूरी की गणना करें, दो सेकंड में। तो वो जो गति कर रहा है पिंड, क्या वो त्वरित गति है कि अत्वरित गति है, नियत चाल से चल रहा है, कई बात पर निर्भर करेगा ना। ऐसे से डायरेक्ट दो सेकंड धर देते तय की गई दूरी निकल जाना चाहिए था, लेकिन नहीं, ये स्थिति सदिश है, पोजीशन है कि वो पहले ही कहीं है, कहीं है। तो कहाँ होगा, टी बराबर जीरो अगर हम करते हैं तो जीरो में त्वरण, जीरो समय पर त्वरण और ये वेग कुछ का कोई मीनिंग रहता है, कोई मीनिंग नहीं रहता है। टी बराबर जीरो कीजिए, टी बराबर जब जीरो करते हैं तो एक्स क्या हो जाएगा, वन प्लस जीरो माइनस जीरो पर स्क्वायर अर्थात वन। वाह, इसका मतलब है शुरू में खुद उसका पोजीशन दो मीटर दूरी पर एक्स तरफ है, अर्थात एक मीटर, हाँ एक मीटर दूर में ये पहले से है, ऑलरेडी है। अब कहता है पहले दो सेकेंड में कण द्वारा तय की गई दूरी निकालिए, दो सेकंड तक अगर वो चले तो कितना दूर होगा, तो क्या उसका त्वरित गति है, वेग निकाल के देखते हैं। वेग कैसे निकालेंगे पोजीशन वेक्टर से, टाइम के सापेक्ष डिफ्रेंशिएट कर देंगे। दिया है इतना ना, x का या समीकरण एक का, समीकरण एक का समय के सापेक्ष क्या कर देंगे, अवकलन करने पर अवकलन कर दीजिए, dx by D T बराबर d by d t of one plus t minus t square. अब ये तो वेलोसिटी हो गया, वेग ये क्या हो जाएगा जीरो, ये क्या हो जाएगा वन, वन होगा ना जी, माइनस टू टी। ये हुआ हमारा वेलोसिटी, वेग ना, इतना वेग हो गया। ये वेग क्या शून्य होगा कभी, कितना समय पर अगर शून्य होगा अभी तो कितना समय पर, जब ये समय के फंक्शन में है, वेग को शून्य रख के देख लेते हैं कितना समय शून्य होगा। अगर हम वेग शून्य कर देते हैं, v बराबर शून्य लेने पर t बराबर कितना हो जाएगा, यानी कि वन माइनस टू टी बराबर शून्य ना, तो वन बराबर टू टी, टी बराबर वन बाई टू, यानी कि टी बराबर हाफ। अब दिखने लगा टी बराबर हाफ, यानी कि हाफ सेकेंड पर वेग शून्य हो जाएगा। यहां झमेला उत्पन्न हो गया। हमको चलना है दो सेकंड तक, दो सेकंड में तय की गई दूरी निकालना है और हाफ सेकंड के बाद ही देखते हैं वेग शून्य दिख रहा है।
तब अब त्वरण भी चेक करना होगा, क्या वो त्वरित गति था? हो सकता है प्लस माइनस त्वरण से गया, जीरो होके फिर प्लस त्वरण होकर के रिटर्निंग हो जाएगा ना, हो सकता है वहां बैठ भी जाएगा, दोनों केस हो सकता है, क्वेश्चन में क्लियर नहीं है इस बात का, ठीक ना। तो रिटर्निंग हुआ है कि नहीं इसका कोई जिक्र नहीं है, लेकिन नॉर्मली हम लोग लेते हैं कि जब जिधर जाते हैं अगर वेग जीरो है और ज्यादा समय तक ले चलना है तो वो उसी त्वरण को उल्टा डायरेक्शन करके लेते आएंगे। बात बुझे? तो त्वरण निकाल लेते हैं, D two X by D T square, ये त्वरण है, मतलब इसको फिर डबल डिफ्रेंशिएट कर दो या डायरेक्ट इसको डिफ्रेंशिएट कर दो, एक ही चीज हुआ।
डी को D T
D V by D T बराबर उधर हो जाएगा D by D T of one minus two T, अर्थात ये हो जाएगा minus two, minus two metre प्रति सेकंड स्क्वायर का त्वरण हो गया, यही एक्सीलरेशन हुआ, ये ना acceleration D by D T.
two T
तो इतना त्वरण ऋण मतलब, मतलब कि ये मंदन त्वरण से शुरू में चल रहा है ना, अब मंदन त्वरण से चलते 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 वेग शून्य हो गया आधा सेकंड में, लेकिन उसको चलना कितना दूर तक है, तब इसका मतलब है डेढ़ सेकंड जो हुआ होगा वो रिटर्निंग मारा होगा, उसी त्वरण को प्लस कर देंगे तब।
दो सेकंड।
ये सब हम सरल करके निकाल लिए, निकाले, थोड़ा ज्यादा भरा गया था इसलिए साफ कर लिया। X बराबर इतना हो गया, t बराबर इतना सेकंड पर हमको दूरी निकालना है, वेलोसिटी हमारा ये निकला था, एक्सीलरेशन हमारा ये निकला। तो पहले जो वेलोसिटी जीरो जब हुआ था, हम वेलोसिटी जीरो करके दिखाए थे अभी ना, लिखेंगे जब v बराबर जीरो, तो v zero होना मतलब ये जीरो, तो क्या हो जाएगा वन माइनस टू टी बराबर जीरो, अर्थात t बराबर हाफ। इससे पता चला हाफ सेकंड तक वो जो जिधर गया है वहां जाकर के शून्य हो गया है वेग, ऋणात्मक त्वरण के साथ चला भी है, देख रहे हैं, तो आधा सेकंड के बाद शून्य हो जाएगा, उसके बाद वो रिटर्निंग लौट आया होगा। तो एक डिस्टेंस जो हमारा निकलेगा वो प्लस में निकलेगा, एक माइनस में निकलेगा, इसलिए निकलेगा क्योंकि दो दो दिशा है, ठीक ना, और दूरी चूंकि है इसलिए चिन्ह से मतलब नहीं है, दोनों को हम जोड़ देंगे सीधे, विस्थापन का साथ घटा हो जाता फिर, बात बुझे, तब डायरेक्शन चिन्ह के साथ लेना पड़ता है, क्योंकि दूरी का राय निकालने, एक इस दिशा में गया है, एक इस दिशा में आ गया है, तो ये तो प्लस में अगर आएगा तो ये माइनस में आएगा, या ये माइनस में आएगा तो ये प्लस में आएगा। तो इसको चूंकि दूरी निकालना है, दूरी में तो हमको दिशा से मतलब नहीं रहता है, इसलिए दोनों को क्या करेंगे, जोड़ देंगे। तो अब निकालते हैं हाफ सेकेंड, हाफ सेकेंड में तय की गई दूरी, कौन सा सूत्र लगा देंगे, s बराबर U T plus half A T square. प्रारंभिक वेग जी शून्य होगा, त्वरित गति है, टाइम हाफ प्लस हाफ ए का मान माइनस टू हाफ पर स्क्वायर।
हाँ।
अगर आप यहाँ माइनस नहीं लेते हैं तब ये भी प्लस में निकलेगा, दूरी चूंकि है इसलिए भी माइनस से मतलब नहीं है, हम कहेंगे कि ऋणात्मक त्वरण है, घटता हुआ वेग को केवल ही सूचित करता है, ऋणात्मक त्वरण क्या सूचित करता है, घटता हुआ वेग को, तो इसको छोड़ भी देंगे चलेगा, लेकिन ले भी लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है।
एक
ये हो गया minus one by four metre, हुआ ना, माइनस हुआ कि जिस डायरेक्शन में ये गया है, मान के चलिए इस डायरेक्शन में वन बाय फोर गया है, तो अब जो रिटर्निंग मारेगा वो प्लस में निकलेगा, ठीक ना, केवल ये डायरेक्शन बताने के लिए आया।
हाँ। हाँ।
अब लिखेंगे पुनः आगे कितना और देर तक चलेगा, डेढ़, पुनः दो माइनस हाफ अर्थात इतना सेकेंड में तय की गई दूरी, फिर इतना सेकेंड लेके निकालेंगे, एस बराबर U T plus half A T square.
डेढ़ सेकंड तक।
फिर वो जीरो से शुरू हुआ है, प्रारंभिक वेग क्या ले लेंगे, जीरो लेंगे, जीरो गुना तीन बटे दो प्लस हाफ, ए का मान कितना लेंगे, प्लस दो ले लेंगे, प्लस दो लेंगे क्योंकि डायरेक्शन अब बदल गया है, ये खत्म हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, अर्थात नौ बटे चार। अब क्या है, विस्थापन अगर कहता तो इस इतना और इतना क्या होता, सीधे जोड़ते चिन्ह के साथ, चिन्ह के साथ जोड़ो या इसमें वन बाय फोर को घटा दो, विस्थापन कहता था क्योंकि दोनों अपोजिट डायरेक्शन का है, लेकिन हमको तय की गई दूरी निकालना है। जैसे कोऑर्डिनेट में यहाँ ध्यान दे, यहाँ इधर वन बाय फोर गया है तो नाइन बाय फोर जो गया है इस डायरेक्शन में गया है, बात समझे। गति की स्थिति में इस डायरेक्शन में आना, ये नहीं सोचेगा मूल बिंदु से इधर आए उधर आए, ये तो मेरा कल्पना है इनके कोऑर्डिनेट, यहाँ डायरेक्शन से मतलब रहता है, ठीक ना। विस्थापन होता है इस डायरेक्शन में दूरी अगर प्लस ले रहे हैं तो इस डायरेक्शन का माइनस में आएगा और दोनों जोड़ते समय घट जाएगा, लेकिन हमको दूरी निकालना है, क्या निकालना है, दूरी निकालना है। दूरी में क्या करेंगे, दोनों का केवल डिजिट जोड़ देंगे, इसलिए दूरी दो सेकंड में, आधा सेकंड का दूरी वन बाय फोर है और डेढ़ सेकंड का दूरी नाइन बाय फोर है, दूरी कितना हो जाएगा one by four plus nine by four बराबर हो गया टेन बाय फोर, इसको कटा दो टू पॉइंट फाइव मीटर, ये हो गया दूरी। समझ में आया?
हाँ सर।
प्लस माइनस क्यों छोड़े समझे, ये माइनस क्यों छोड़े, अपोजिट डायरेक्शन है इसलिए आया, और चूंकि हमको दूरी निकालना है, दूरी एक अदिश राशि है, इसको दिशा से कोई मतलब नहीं रहता है, इसलिए दोनों डिजिट को आपस में मिला दिए। चलिए ठीक है,
वहाँ से हाफ एट
यहाँ स्क्वायर है, ठीक है, समझ गए।
Yes sir.
अब मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में।
Thank you sir. Thank you sir.